आप सभी का आज की प्रेस्वार्था में स्वाधत हैं आज माविंद्यवासिनी के नगर में आप सब को इसलिए चल्दबाजी में बूलाया गया कि आज देश की क्याबिनेट कमिटी ने एक बहुत बड़ा प्यासला प्रधान मंत्री नरेंज नमोदीजी के नेत्रूतों में लिया है आज देश की कैनर सरकार जो प्रधान मंत्री नरेंज नमोदीजी के नेत्रूतों में काम कर रही है रुपाजपा सरकार ने MSB को अपनी लागत से 50 प्रतिसत तक बढ़ाने का फैसला लिया खरीब क्रॉप में लागत के मुल्य के उपर 50 प्रतिसत समर्थन मुल्य देने का फैसला आज भार्दिय जनता पार्टी की नरेंद्र मोधी सरकार ने दिया है मैं पार्टी की वर से और देश के करोडों किसानों की वर से रदय से प्रधान मंत्री जी को धन्यवाद भी देना चाहता हूँ और बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ क्यूंकि देश आजाद हुआ तब से अपने कुशिरी प्रदान देश के अंदर किसानों की एक मांग थी कि उनकी फसलों के उची दाम उनको मिलने चाहिए। कई सालों तक आंदोलन हुए, हजारों किसान आंदोलन में मारे गए, सहीद हुए, मगर किसी भी सरकार ने ये हिम्मत नहीं की थी, कि लागत मुल्य से डेड़ गुना, पचास प्रतिसत बढ़ा कर समर्थन मुल्य देना ये हिम्मत किसी नहीं की थी। आज भारतीय जनता पार्टी की नरेंदर मोधी सरकार ने देश के लोगप्रिय प्रधान मंत्री से नरेंदर मोधी जी ने MSP के अंदर 50-30 तक क्रॉप के अंदर बरोत्री करकर देश के किसानों की साथ दसक पुरानी मांग को समाप किया भारतिय जनता पार्टी की सरकार जब से बनी तब से अपने वचन पूर्थी के लिए एक के बाद एक कदम उठा रही और ये देश के किसानों की माली हालत में सुधार करने के लिए देश की कुरूशी को बचाने के लिए देश के गाओं को तूपते हुए बचाने के लिए बहुत बड़ा कदम आने वाले दिनों में साबित होने वाला है ये 88 फैसले से खरीब के क्रॉपों को फाइदा मिलेगा किसानों को रागी, मक्का, कपास, सारी दलहन, मुपणी और कुछ-कुछ क्रॉप के अंदर तो लगबग 50% से भी ज्यादा फाइदा होने की संबावना है जिसके क्रॉप वाइज रेट्स आद भारत सरकार में कोशीद किया है मैं कुछ क्रॉप को आपको बताना भी जाओंगा जैसे मुंग में प्रति क्विंटल 1400 रुपय की बडोत्री सूर्य मुखी में संब्लावर में 1280 रुपय की बडोत्री रागी जैसे क्रॉप में जिसमें किसान हमेजा मुखसान करता था इसमें 997 रुपय की बडोत्री धान में 200 रुपय से जादे की बडोत्री जुवार में 730 रुपय की बडोत्री कपास के अंदर 1330 रुपय की बडोत्री इससे आप अंदाद लगा सकते हैं कि किस मात्रा में किसानों को फाइडा होने वाला है। जब से नरेंद्र मोधी सरकार बनी तब से एक के बाद एक किसान हीट के फैसले नरेंद्र मोधी सरकार ने के लिए सबसे पहले नीम पोटेड इुरिया लाकर इुरिया की काला बजारी को रोका और इुरिया की उपलब्दी को किसानों के लिए सहज और सरल बना दिया आद देश में कहीं पर भी इरिया की किल्लत नहीं है उसके बाद सारे खादों के दामों में कटोती की प्रजान मंत्री पसरविमा योधना एक संपून योधना के रुप में लाए जिसमें और कई सुधार करने की प्रक्रिया भी चालू है प्रजान मंत्री इरिगेशन योधना सालों से लड़के पड़े इरिगेशन के सारे प्रोजेक्ट को क्रियान मित करने की दिशा में आगे बड़े स्मॉल और माइक्रो इरिगेशन के लिए भी बहुत आगे बड़े सोईल हेल्थ काड़ का प्रोजेक्ट खाथ में लिया जब आपदा आती है तो किसानों की जो सहाइदा करनी पड़ती है उसमें भी वृद्धी की है और अब मैं मानता हूं किसानों की माली हालत को सुधारने में एक इत्यासिक और क्रांतिकारी कदम नरेंद्र मोधी सरकार ने उठाया है भाजपा सरकार ने उठाया है इसके सबसे ज्यादा फाइदा अगर किसी को होने वाला है तो देश के करोडों छोटे किसानों को फाइदा होने व अब तक उनको घंचीत रखा गया था मैं मानता हूं आज का दिन किसान हमेशा दिपावली के रुप में मनाएगा क्यूंकि सतर सालों से जो उनकी मांग थी वो मांग को आज पूर्ण करने का काम प्धानमंत्री स्री नरेंद्र मोदीजी ने किया किसान की माली हालत सुधर्ती है चाहे वो बड़ा किसान हो मजला किसान हो छोटा किसान हो जब किसान की माली हालत सुधर्ती है तो इसके साथ ही खेत मजदूर की भी माली हालत अपने आप सुधर्ती है तो कुल मिला कर सभी प्रकार की किसान और खेत मजदूरों को फाइदा प गाउं तूपते हुए बचेंगे लोग गाउं में अपनी किसानी करते हुए सूख के साथ रह पाएंगे मैं मानता हूँ एक मल्टी डैमेंशनल फाइदा पहुचाने वाला ये फैसला है और मैं रदय से देश के प्रदानमंत्री और उनकी कैबिनेट के सभी साथियों को रद भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने आज किसान हीद में बहुत बड़ा भैसला लिया है जिससे दूरगामी किसानों के बहुत सारी समस्याओं का अन्त होगा और आप सभी से भी मैं वेदन करता हूँ कि ये भैसले को जितना हो सके नीचे परकोलेट कराने में नीचे तक पह समचाने में आप हमारी सहाइता करें जिससे किसान को अपने दिकारों का जानकारी मिल सके आपका बहुत बहुत तन्यवा बंद्धिए